शार्ङ्गधर संहिता। शार्ङ्गधर संहिता को तीन खंडों में विभाजित किया गया है, पूर्व खंड, मध्यम खंड एवं उत्तर खंड। सर्वप्रथम है पूर्व खंड। चैप्टर नंबर फर्स्ट में परिभाषा प्रकरण एवं मान प्रकरण का उल्लेख मिलता है। सबसे पहले देखते हैं कि ग्रंथ के प्रारंभ में आचार्य शारंगधर ने शिव की आराधना की है। ग्रंथ के प्रारंभ में आचार्य शारंगधर ने शिव की आराधना की है। नेक्स्ट श्लोक नंबर थर्ड पर चिकित्सा के दो भेद यहाँ पर मिलते हैं, कर्षण और बृहण। ये स्पेशल है, चिकित्सा के दो भेद कर्षण और बृहण आचार्य शारंगधर ने बताए हैं। नेक्स्ट है श्लोक नंबर फाइव पर, यहाँ पर व्याधि के चार प्रकार के भेद हैं, स्वाभाविक, आगंतुज, कायिक, कायिक मीन्स शारीरिक और अंतरा मीन्स मानसिक रोग। ठीक है, तो इस प्रकार से चार व्याधियाँ जो है यहाँ पर उल्लेखित हैं आचार्य शारंगधर के अनुसार। और इनके कारण क्या बताएं, कर्मज और दोषज। मीन्स पूर्व जन्म से अगर कुछ व्याधि उत्पन्न होती है तो वह है कर्मज, और दोषों के प्रकुपित होने से अगर कोई व्याधि उत्पन्न होती है तो वह है दोषज। तो कर्म दोषज। ठीक है, वाग्भट ने सात प्रकार की व्याधि बताई हैं, सह, गर्भ, जात, पीड़ा, काल, प्रभाव, स्वभावजा। मीन्स सहज, गर्भज, ठीक है, जातज, पीड़ा से, कालज, प्रभावज और स्वभावज। इस प्रकार से वाग्भट के अनुसार व्याधियों के सात भेद हैं। ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इनको आपने देखना है। नेक्स्ट है श्लोक नंबर सिक्स्थ पर, यहाँ पर प्रयोग आगमात। ठीक है, तो यहाँ पर ध्यान रखना है कि शारंगधर ने तीन प्रकार के प्रमाण बताए हैं। जैसे हम देखते हैं चरक ने चार माने हैं, ठीक है, आचार्य सुश्रुत ने चार प्रमाण बताए हैं। इसी प्रकार से आचार्य शारंगधर ने तीन प्रमाण बताए हैं, आगम मीन्स आप्तोपदेश, प्रत्यक्ष और अनुमान। ठीक है, नेक्स्ट लाइन है, ये बहुत इंपॉर्टेंट लाइन कही गई है, सर्वलोक हितार्थाय वक्ष्यामि अनति विस्तरात्, मतलब सभी प्राणियों के या सभी लोगों के लिए हितकारक, ठीक है, बेनिफिशियल हो, इस प्रकार से मैंने इस ग्रंथ की रचना की है। और ये क्या है, अनति विस्तरात्, मतलब बहुत अधिक मैंने इस जो ग्रंथ में डिटेल नहीं की है। तो ये लाइन किसके लिए कही गई है, शार्ङ्गधर संहिता के लिए। बहुत ही इंपॉर्टेंट लाइन है, कई बार एग्जाम में पूछी गई है। सर्वलोक हितार्थाय वक्ष्यामि अनति विस्तरात्, शार्ङ्गधर संहिता के लिए ये लाइन कही जाती है। नेक्स्ट हम देखते हैं कि पूर्व खंड के अंदर सेवन चैप्टर्स हैं, पूर्व खंड में सात अध्याय हैं। नेक्स्ट हम देखते हैं मध्यम खंड के अंदर ट्वेल्व चैप्टर्स हैं, बारह अध्याय हैं। नेक्स्ट उत्तरखंड में टोटल हैं थर्टीन चैप्टर्स, तेरह अध्याय हैं। ठीक है, तो टोटल जो है थर्टी टू चैप्टर्स यहाँ पर हैं।
ठीक है, तो इनको डिटेल में बताया कि टोटल यहाँ पर थर्टी टू चैप्टर्स हैं, द्वात्रिंशत समेत अध्यायी युक्तेयम। ठीक है, तो टोटल चैप्टर्स है थर्टी टू। पूर्व खंड में हमने देखा सेवन है, मध्यम खंड में ट्वेल्व है और उत्तर खंड में टोटल है थर्टींथ। ठीक है, फिर आगे कराइए षड्विंशति शतानि अत्र श्लोका नाम। ठीक है, तो टोटल यहाँ श्लोकों की संख्या है छब्बीस सौ। ठीक है, तो ये आपने देखना है कि शार्ङ्गधर संहिता के अंदर टोटल श्लोक हैं वो छब्बीस सौ हैं, उनकी संख्या ट्वेंटी सिक्स हंड्रेड। नेक्स्ट हम यहाँ देखते हैं मान जो है परिभाषा है, मान प्रकरण है, इस शारंगधर का बहुत ही विशिष्ट है और सबसे इम्पॉर्टेंट शारंगधर का ही है। मान प्रकरण सुश्रुत संहिता में भी है, चरक संहिता में भी है, परंतु आप चाहें से उसको छोड़ सकते हैं, परंतु शारंगधर का जो है वो आपने पढ़ना ही है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। हर बार एग्जाम में यहाँ से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो कह रहा है ना माने, बिना मान के, बिना, तो हमेशा ध्यान रखिए जब पढ़ेंगे संस्कृत तो बिना के जो संयोग में हमेशा तृतीया विभक्ति का प्रयोग किया जाता है। ना मानेन बिना युक्तिर्द्रव्याणाम, ठीक है, जायते क्वचित। ठीक है, अगर मान का आपको ज्ञान नहीं है तो आप द्रव्यों का युक्ति युक्त पूर्वक प्रयोग नहीं कर सकते, अतः प्रयोग कार्यार्थम मानम अत्र उच्यते मया। ठीक है, योगी गुण संधि, तो मानम अत्र उच्यते मया, तो सबसे पहले हमने यहाँ पर मान प्रकरण का उल्लेख किया जिससे आप द्रव्यों का युक्तिपूर्वक प्रयोग कर सकें। तो यहाँ पर हम पढ़ते हैं मगध मान। तो यहाँ बताएंगे कि दो प्रकार के मान हैं, एक मगध मान है, दूसरा कलिंग मान है। तो मगध मान कलिंग मान से श्रेष्ठ होता है, तो हम मगध मान को ही पढ़ेंगे, कलिंग मान को नहीं पढ़ेंगे। तो यहाँ हम देखते हैं कि तीस परमाणुओं का एक त्रसरेणु होता है, तीस परमाणुओं का एक त्रसरेणु है, त्रसरेणु को ही क्या कहते हैं, वंशी। ठीक है, इसको हम टेबल से याद करेंगे आगे, मैं आपको टेबल भी बनाकर बताऊंगा यहाँ पर। तो आपने इनको नोट कर लेना है कि तीस परमाणुओं का एक त्रसरेणु है, त्रसरेणु को ही वंशी कहा जाता है। थोड़ा सा शुरुआत में आप जब पहली बार पढ़ेंगे तो आपको ये जो वर्ड्स हैं ये अजीब लगेंगे, पर जैसे जैसे आप पढ़ते जाएंगे तो आपको ये बिल्कुल ईजी हो जाएगा। परमाणु के लिए कहा गया है कि जलांतर्गते, जाल मीन्स कोई भी जैसे खिड़की है, झरोखा है, भानौ, भानौ मतलब सूर्य की रोशनी में, ये सूक्ष्म दृश्यते रज, रज मीन्स जो कोई डस्ट पार्टिकल है उसका जो सूक्ष्म भाग दिखाई दे रहा है। ठीक है, तो जो जो डस्ट है, मतलब डस्ट बहुत ही एक स्मॉल पार्टिकल है, उसका भी तस्य त्रिंशत्तमो, उसका भी तीसवा भाग जो है परमाणु कहा जाएगा। तस्य त्रिंशत्तमो भागा परमाणु स कथ्यते। तो ध्यान रखना, जो खिड़की आदि से जो डस्ट पार्टिकल दिखाई देता है उसका वन थर्टियथ, ठीक है, तीसवां भाग।
परमाणु कहा जाएगा, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है वंशी। वंशी मीन्स त्रसरेणु, वंशी ही त्रसरेणु है, ऐसा हमने अभी पहले पढ़ा। तो जालांतर्गत मतलब जो खिड़की आदि से, सूर्य करे, सूर्य करे मतलब हो गया जो सूर्य की किरणें हैं उनसे जो दिखाई दे रहा है वही क्या है, वंशी है, ठीक है। मतलब डस्ट पार्टिकल को ही वंशी कहा जाएगा या त्रसरेणु है, तो ये हो गया डस्ट पार्टिकल, ठीक है। डस्ट पार्टिकल ही वंशी है या त्रसरेणु है और इसका वन थर्टीएथ पार्ट जो है वो परमाणु कहा जाएगा। नेक्स्ट हम देखते हैं षडवंशी भी मरीचि, तो छह वंशी का एक मरीचि होता है, ठीक है। ता भी षड्भिस्तुर राजिका, और छह मरीचि का एक राजिका होगा, ठीक है। ध्यान रखना, छह जो वंशी हैं त्रसरेणु हैं उनका एक मरीचि हो गया, ठीक है, और छह मरीचि का एक राजिका है। तीसरे भी राजिका, और तीन राजिका का एक सर्षप होता है, ठीक है। तीन राजिका का एक सर्षप, सर्षप हो जाएगा। तो इनको आपने देखना है, यहाँ से बहुत सी बार क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। नेक्स्ट है श्लोक नंबर नाइनटीन, यवो अष्ट सर्षपै प्रोक्तो गुंजाशात तत चतुष्टयम। तो आठ सर्षप का एक यव होता है, ठीक है, गुंजाशात, ठीक है। तो गुंजा जो है वो चतुष्टय मीन्स चार जो सर्षप है उसका एक गुंजा हो जाएगा, ठीक है। गुंजा मीन्स रक्ति, गुंजा को ही रक्ति भी कहा गया है। तो आठ सर्षप का एक यव है, ठीक है, और चार सर्षप का एक गुंजा या एक रक्ति हो गया। षड्भिस्तु रक्ति का भी, और छह रक्ति या छह गुंजा का ही क्या हो गया, एक माशक है। और माशक के सिनोनिम्स हो गए हेम और धान्यक। तो सिनोनिम्स बड़े इंपॉर्टेंट हैं। छह रक्ति का एक माशक है और माशक के सिनोनिम्स हैं, ठीक है, माशक मीन्स माशा, ठीक है। तो ये हेम और धान्यक जो है एक माशक है। नेक्स्ट है माश चतुर्भि शाण, ठीक है। तो चार मास का एक शाण हो गया, ठीक है। शारंगधर के अनुसार चार मास का एक शाण है, जबकि चरक के अनुसार तीन माशा का एक शाण होता है, ठीक है। चरक के अनुसार तीन माशा का एक शाण है, जबकि शारंगधर के अनुसार चार माशा का एक शाण है। और क्षाण जो शाण है उसी के सिनोनिम्स कह दिए इन्होंने धरण, ठीक है, धरण, ठीक है। और आगे कह रहा है टंक, तो टंक भी शाण का ही सिनोनिम है। धरण और टंक शाण के सिनोनिम्स हैं। तद्वयम मतलब दो शाण का एक कोल हो जाएगा, तद्वयम कोल उच्यते, दो शाण का एक कोल है। इसी का सिनोनिम्स हैं क्षुद्रक, वटक और द्रंक्षण, ठीक है। क्षुद्रक, वटक और द्रंक्षण जो है वो एक कोल के सिनोनिम्स हैं। नेक्स्ट देखते हैं कोल द्वयम च कर्ष, दो कोल का एक कर्ष हो जाएगा। और सबसे ज़्यादा पर्याय जो है वो कर्ष के ही हैं, कोल द्वयम च कर्ष, ठीक है, दो कोल का एक कर्ष है।
इसके सिनोनिम्स हो गए पाणी मानिका, ठीक है। तो आपने थोड़ा सा इमेजिन करेंगे कि जहाँ पर भी कोई वर्ड आ जाएगा, जैसे पानी वर्ड आ गया, ठीक है, तो या किसी में जो है पानी वर्ड आ रहा है या किसी में पदक वर्ड आ रहा है, ठीक है, तो वो सभी जो है कर्ष के सिनोनिम्स हैं। अक्ष है, पिचू है, पानी आ गया, ठीक है, पानी तल, किंचित पानी, वापस पानी आ गया। तिंदुक, तो ध्यान रखना है कि जो छोटे फल हैं वो कर्ष के सिनोनिम्स हैं और जो बड़े फल हैं वो पल के सिनोनिम्स हो जाएंगे। जैसे छोटे फल जैसे तिंदुक है, ठीक है, नेक्स्ट उदुम्बर हम पढ़ेंगे, तो ये छोटे फल जो हैं वो कर्ष में आएंगे, और जो बड़े फल है जैसे आम्र है तो वो हमेशा पल का सिनोनिम हो जाएगा, पल में। विडाल पदक, तो पदक यहाँ पर बड़ा आ गया। षोडशिका इंपॉर्टेंट है। कर मध्य, कर मीन्स हाथ होता है, पानी मीन्स हाथ था, तो कर मध्य है। हंस पद, वापस पद बड़ा आ गया यहाँ पर। सुवर्ण इंपॉर्टेंट है, कवल ग्रह इंपॉर्टेंट है, उदुम्बर, तो ये सभी कर्ष के सिनोनिम्स हैं। तो यहाँ आपने देखना है कि हेम मीन्स माशा है और सुवर्ण मीन्स कर्ष है, ठीक है। हेम और सुवर्ण वैसे एक ही बात है, परंतु हेम जो है वो माशा का सिनोनिम है और सुवर्ण कर्ष का सिनोनिम है। नेक्स्ट श्लोक नंबर ट्वेंटी फोर्थ पर देखते हैं। कर्षाभ्याम मीन्स दो कर्ष का हो गया अर्धपल, दो कर्ष का अर्धपल हो गया। इसी को शुक्ति भी कहते हैं और इसी को अष्टमिका भी कहेंगे, ठीक है, अष्टमिका। शुक्तिभ्याम च पलम, दो शुक्ति का हो गया एक पल, ठीक है। तो पल के सिनोनिम्स क्या हो गए? मुष्टि, मुष्टि मतलब, ठीक है, मुष्टि मीन्स पल हो गया। और हमने पहले भी पढ़ा कि आम्र मतलब जैसे बड़े फल हो गए तो वो पल के लिए हो गया। चतुर्थिका, ठीक है, चतुर्थिका इंपॉर्टेंट है। प्रकुंच, ठीक है, षोडशी, बिल्व बड़ा बड़ा फल होता है, ये सभी पल के सिनोनिम्स है। तो आम्र और बिल्व बड़े फल हैं, ये जो है पल के सिनोनिम्स हो गए। षोडशी, प्रकुंच, चतुर्थिका, ठीक है, मुष्टि। यहाँ देखना है कि षोडशिका तो लास्ट में का आ रहा है, ठीक है, तो कर्ष में क्या आ रहा है, तो षोडशिका कर्ष का सिनोनिम है और षोडशी पल का सिनोनिम हो गया, षोडशिका और षोडशी। इसी को देखेंगे तो चरक में ये मतलब अपोजिट है, पर हमने जो है शारंगधर का याद रखना है। नेक्स्ट है श्लोक नंबर ट्वेंटी फिफ्थ पर, पलाभ्याम प्रसृति गेया प्रसृतश्च, ठीक है, तो दो पल का हो गया एक प्रसृति और उसी को प्रसृत भी कहते हैं, ठीक है। ऐसे ही प्रसृतिभ्याम मतलब दो प्रसृति का हो गया एक अंजलि, ठीक है। कुड़वो अर्धशराव का, इसी को कुड़व भी कहते हैं और इसी को अर्धशराव भी कहते हैं, इसी को अष्टमान भी कहते हैं, ठीक है। दो कुड़व का हो गया एक मानिका, ठीक है, इसी को शराव भी कहते हैं, इसी को अष्टपल भी कहते हैं। तो जो सिनोनिम्स हैं वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। हालांकि हम आगे एक टेबल बनाएंगे, उस टेबल से उसको याद रखेंगे। तो यहाँ देखना है कि अष्टमी का, अष्टमी का मतलब है अर्धपल, ठीक है। अष्टमान मीन्स चार पल या अर्धशराव या कुड़व। तो दोनों में रेशियो कई बार एग्जाम में पूछे गए हैं कि अष्टमिका और अष्टमान का जो रेशियो है वो है वन रेशियो एट, ठीक है। अष्टमिका मीन्स अर्धपल है, अष्टमान मीन्स चार पल है, तो दोनों का जो रेशियो हो गया वो हो गया वन रेशियो एट।
नेक्स्ट हम देखते हैं शराबाभ्याम भवेत प्रस्थम, ठीक है, तो दो शराब का हो गया एक प्रस्थ, तो एक प्रस्थ का मीन्स हो गया सिक्सटीन पल, ठीक है, तो एक प्रस्थ में सोलह पल होते हैं, ठीक है। चतुर्प्रस्थित तथा आड़कम, और चार प्रस्थ का हो, हो गया एक आड़क, ठीक है, चार प्रस्थ का एक आड़क है, आड़क का ही सिनोनिम हो गया भाजन, कंस पात्र, और इसके अंदर कितने होते हैं? सिक्सटी फोर पल, तो एक आड़क में सिक्सटी फोर पल हैं, एक प्रस्थ में सोलह पल होते हैं, ये आपने ध्यान रखने हैं। नेक्स्ट हम देखते हैं चतुर्भी आड़कई द्रोण, ठीक है, तो चार आड़क का एक द्रोण होता है, चार आड़क का एक द्रोण है, इसी को कलश कहते हैं, इसी को नलवण कहेंगे, इसी को उन्मन कहेंगे, और यही उन्मान है, यही घट है, यही राशि भी है, ठीक है, ठीक है, तो ये सभी जो है द्रोण है, द्रोण पर्यायवाचक। दो द्रोण का हो गया, ठीक है, द्रोणाभ्याम मतलब दो, दो जो द्रोण है उसका मतलब हो गया शूप और कुंभ, ठीक है, और इस सभी का जो मान है वो हो गया सिक्सटी फोर शराव, सिक्सटी फोर शराब का होता है शूप और कुंभ, ठीक है। ये जब श्लोक पढ़ रहे हैं तो इतना क्लियर नहीं होगा, अभी जब हम टेबल देखेंगे तो वहाँ आपको सब कुछ क्लियर हो जाएगा, ठीक है, टेबल से ही आपको याद हो पाएगा। नेक्स्ट हम देखते हैं शूर्पाभ्याम च भवे द्रोणी वाहो वाहो गोणी च सा स्मृता, ठीक है, तो दो शूर्प की हो गई एक द्रोणी, ठीक है, द्रोणी को ही कहते हैं वाह गोणी, ठीक है। तो यहाँ ध्यान रखना कि द्रोण और द्रोणी का जो रेशियो हो गया वन रेशियो फोर, द्रोण और द्रोणी का जो रेशियो है वह है वन रेशियो फोर, तो द्रोणी बड़ी है, द्रोण छोटा है। द्रोणी चतुष्टयम खारी, और चार द्रोणी की एक खारी होती है, ठीक है, चार द्रोणी की एक खारी है। चतुस्सहस्त्र पलिका षण्णवति अधिका, तो एक खारी में कितना हो गया चार हजार छियानवे मीन्स फोर जीरो नाइन सिक्स पल होते हैं, ठीक है, एक खारी में चार हजार छियानवे, तो ये ध्यान रखना, ये पूछ लेते हैं एग्जाम में। नेक्स्ट है पलानाम द्विसहस्त्रम च भार, दो हजार पल का एक भार होता है, इंपॉर्टेंट है, ठीक है। और सौ पल की होती है एक तुला, तुला पल शतम, तो सौ पल की एक तुला है और दो हजार पल का एक भार होता है, ये भी इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है क्रमशः चतुर्गुण मान के अंदर, क्रमशः चतुर्गुण के मान, ये श्लोक आपने याद रखना है, ठीक है। ये श्लोक याद हो जाएगा तो बहुत कुछ आपको याद हो जाएगा कि चार चार हम देखते हैं कि चार चार गुना यहाँ पर हम देखेंगे तो माश टंकाक्ष बिलवानी कुड़वा प्रस्थम आड़कम राशिर गोणी खारी केती, ये तो उत्तर चतुर्गुणा। तो श्लोक अगर याद रहेगा तो आपको बड़ा ईजी हो जाएगा। तो माश, तो माश का चार गुना हो गया टंक, ठीक है, टंक का चार गुना हो गया अक्ष, ठीक है, अक्षी जो है कर्ष होता है, ठीक है, और अक्ष का चार गुना हो गया बिल्व, बिल्व मीन्स पल, ठीक है, और बिल्व मतलब पल का चार गुना हो गया एक कुड़ाऊ, कुड़ाऊ का चार गुना हो गया प्रस्थ, प्रस्थ का चार गुना आड़क, आड़क का चार गुना राशि, राशि मीन्स द्रोण, और चार गुना गोणी, ठीक है, इसका चार गुना खारी, ठीक है। इस प्रकार से ये चार चार गुना एक दूसरे से होते हैं। श्लोक याद रहेगा तो ये आपको याद करना बहुत ईजी हो जाएगा। यहाँ से बहुत सी बार एग्जाम में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, मतलब फ्रिक्वेंटली यहाँ से क्वेश्चंस जो है एग्जाम में पूछ लिए जाते हैं। नेक्स्ट श्लोक नंबर थर्टी थ्री, गुंजादि मानम आरभ्य यावत शात कुड़व स्थिति द्रव आर्द्र शुष्क द्रव्याणाम तावत मानम समम मतम। तो यहाँ पर एक कंसेप्ट है, जैसे हम पढ़ते हैं सुश्रुत संहिता के अंदर, तो वहाँ है कि अगर किसी द्रव्य का निर्देश है उसे आर्द्र अवस्था में ग्रहण किया जाए तो सूखने के बाद में उसका वेट कम हो जाता है, इसलिए उसे सदैव दुगने प्रमाण में ग्रहण करना चाहिए। तो यहाँ शारंगधर कहते हैं कि जिसका निर्देश है कि एक गुंजा से लेकर कुड़व तक का प्रमाण जो है, अगर द्रव हो या आर्द्र अवस्था में हो, उसे हमेशा समम मतलब इक्वल अमाउंट में ही ग्रहण करना चाहिए, ऐसा कहते हैं आचार्य शारंगधर। नेक्स्ट कहते हैं थर्टी फोर पर, प्रस्थादि मानम आरभ्य द्विगुणम तद द्रव आर्द्रयो मानम तथा तुलायास्तु द्विगुणम न क्वचित स्मृतम। ठीक है, तो प्रस्थ से या प्रस्थ तक जो द्रव्य हैं जो आर्द्र अवस्था में हैं उन्हें हमेशा दुगना दुगना जो है ग्रहण करना चाहिए। ठीक है, प्रस्थ तक, प्रस्थ आदि में है जिसके ना, परंतु जिसका निर्देश है कि उसे तुला प्रमाण में ग्रहण किया जाए उसे कभी भी दुगना ग्रहण नहीं करना चाहिए, उसे हमेशा इक्वल अमाउंट में ही लेना चाहिए, चाहे वो आर्द्र अवस्था में ही क्यों ना उसका उल्लेख हो, निर्देश हो ग्रहण करने के लिए। ठीक है, तो ये ध्यान रखना कि तुला अवस्था में निर्देश है तो उसे दुगना नहीं लेना है, आर्द्र अवस्था के द्रव्य को हमेशा इक्वल अमाउंट में ही लेना चाहिए। नेक्स्ट है श्लोक नंबर थर्टी फाइव पर, कड़व मान के लिए यहाँ पर कहा गया है कि कड़व मान ये चतुरंगुलम, इसका प्रमाण है four into four into four अंगुल। ठीक है, विस्तीर्णम च तथा उच्चम च तन्मानम कुड़वम वदेत। तो ये कुड़व मान है कि इसका जो लेंथ है, ठीक है, इसकी विड्थ है और इसकी जो हाइट है वो है four into four into four अंगुल। ठीक है, तो ये लिक्विड्स को, ठीक है, लिक्विड्स को जो है मेजर करने के काम आता है। नेक्स्ट हम यहाँ देखते हैं कि रस रत्न समुच्चय के अंदर एक उल्लेख है घट यंत्र का। ठीक है, उसकी क्षमता कितनी है, चार प्रस्थ, और इसका मुख का जो परिणाम है, डायमीटर है, उसकी जो मुख है, उसकी जो ओपनिंग है, उसका डायमीटर भी चार अंगुल होता है। तो ये आप देख लेंगे रस रत्न समुच्चय के अनुसार घट यंत्र क्षमता है चार प्रस्थ, मुख का परिणाम मतलब मुख का जो डायमीटर है वो है चार अंगुल। नेक्स्ट है श्लोक नंबर थर्टी सिक्स पर, यद औषधम तु प्रथमम यस्य योगस्य कथ्यते तन्नामनेव स योगो ही कथ्यते अत्र विनिश्चय। कि जिस औषध योग में सर्वप्रथम जिसका, जिस औषध का नाम लिया जाएगा उसी के नाम से उसका जो नामकरण या नॉमेनक्लेचर किया जाता है। जैसे सीतोपलादि चूर्ण, तालिसादि चूर्ण, ठीक है, हिंगवाष्टक चूर्ण, इसका मतलब जिस, जो सबसे पहले नाम जिसका लिया जाएगा उसी के आधार पर उसका नामकरण किया जाता है, ऐसा आचार्य शारंगधर का कथन है। यहाँ पर हम लोग नेक्स्ट एक टेबल देखते हैं। ठीक है, ये टेबल बुक में नहीं है, आपने इस टेबल को एक पेज में नोट कर लेना है और उसको, उसके बाद में इसी बुक के अंदर आपने इसको पेस्ट कर लेना है। ठीक है।
तो शारंगधर के अनुसार पातवमान हम देखते हैं। तो यहाँ तीस परमाणु का हमने पढ़ा एक त्रसरेणु है, इसका सिनोनिम हो गया वंशी, ठीक है। तो यहाँ सिनोनिम्स हो गए। तो तीस परमाणु का एक त्रसरेणु है, इसी को वंशी कहते हैं, ठीक है। छह वंशी का एक मरीचि है, ठीक है, ठीक है। छह वंशी का एक मरीचि, ये छह मरीचि की एक राज्य का है, छह मरीचि बराबर एक राज्य का, सेम लाइन है नीचे, ठीक है। मतलब इसको तो आप यहाँ से काट भी सकते हैं। नेक्स्ट है तीन राज्य का बराबर एक सर्षप है, आठ सर्षप का हो गया एक यव, चार यव की एक रत्ती है, रत्ती को ही गुंजा भी कहते हैं। छह रत्ती का हो गया एक माशा, माशा को ही हेम और धान्यक भी कहते हैं। चार माशा का है एक शाण, इसी को धरण कहते हैं, इसी को टंक भी कहते हैं। दो शाण का हो गया एक कोल, इसी के सिनोनिम्स हैं क्षुद्रक, वटक और द्रंक्षण, ठीक है, ये द्रंक्षण है, द्रंक्षण। फिर दो कोल का होता है एक कर्ष, इसके सिनोनिम्स हैं पाणी मानिका, अक्ष, पिचु, पाणीतल, पाणी, तिंदुक, विडाल पदक, करमध्य, हंस पद, सुवर्ण, कवल ग्रह, उदुम्बर। दो कर्ष का होता है एक शुक्ति, इसी को अष्टमिका भी कहते हैं। दो शुक्ति का होता है एक पल, पल के सिनोनिम्स हैं मुष्टि, आम्र, चतुर्थिका, प्रकुंच, बिल्व और षोडशी। दो पल का होता है एक प्रसृति, दो प्रसृति का है एक अंजलि, अंजलि के सिनोनिम्स हैं कुड़ाऊ, अर्धशरावक और अष्टमान। दो अंजलि को कहते हैं एक मानिका, इसी को कहते हैं अष्टपल। दो शराब का एक प्रस्थ है, चार प्रस्थ का एक आड़क है, आड़क को कहते हैं भाजन और कंस पात्र। चार आड़क का होता है एक द्रोण, द्रोण को ही कहते हैं कलश, उन्मन, घट और राशि। दो द्रोण का है एक शूर्प, इसी को कहते हैं कुंभ भी। दो शूर्प का एक द्राण, एक द्रोणी है, ठीक है, और द्रोणी को ही कहते हैं वाह और गोणी। चार द्रोणी बराबर एक खारी है, ठीक है, और इसके अंदर होता है फोर जीरो नाइन सिक्स पल, चार हज़ार छियानवे पल होते हैं एक खारी के अंदर। दो हज़ार पल की होती है एक भार, ठीक है, दो हज़ार पल का एक भार होता है। तो ये आपने एक टेबल बना लेनी है, सौ पल की एक तुला होती है, वो भी आप यहाँ नोट कर लीजिए, सौ पल की एक तुला। तो एक टेबल आप बना के याद रखेंगे तो आपको याद रहेगा, बार बार इसको आप देखते रहेंगे तो याद होगा, अदरवाइज़ आपको ये मान जो है वो याद नहीं होंगे अगर आप इसको छोड़ देंगे तो, पर एक बार में कभी भी याद नहीं होगा। नेक्स्ट है श्लोक नंबर फोर्टी थ्री पर, कलिंगात मागधम श्रेष्ठम मानम मान विदो विदु। हम पहले, पहले पढ़ चुके दो प्रकार के मान हैं, कलिंग मान और मगध मान। तो मगध मान श्रेष्ठ है, कलिंग मान जो है वो अवर हैं।
नेक्स्ट फिर श्लोक नंबर 44 पर हम देखते हैं कि यहाँ आचार्य ने कहा नवान्येव ही योज्यानि द्रव्याणि अखिल कर्मसु, अखिल ये हो गई यण संधि, द्रव्याणि अखिल कर्मसु विना विडंग कृष्णाभ्याम गुड़ धान्य आज्य माक्षिकई, ठीक है। तो सभी द्रव्यों को हमेशा नव मतलब नवीन अवस्था में, ठीक है, फ्रेश ताज़ा अवस्था में ही ग्रहण करना चाहिए। अखिल कर्मसु मतलब सभी कार्यों के लिए, परंतु बिना मतलब एक्सेप्शन यहाँ पर क्या डाल दिया उन्होंने कि विडंग है, कृष्णा, कृष्णा मीन्स पिपली, कृष्णा मीन्स पिपली, ठीक है, गुड़, धान्य, धान्य मीन्स धनिया, आज्य, आज्य मीन्स घृत, माक्षिक मीन्स मधु, ठीक है, इनको हमेशा पुराना ही ग्रहण करना चाहिए। विडंग, कृष्णा मीन्स पिपली, गुड़, धान्य, आज्य और माक्षिक, ठीक है। सुश्रुत ने धान्यक स्वीकार नहीं किया, ठीक है, सुश्रुत सेम बोलेंगे पर उन दोनों ने धान्यक नहीं माना है। यहाँ विमर्श में आते हैं तो कहते हैं कि भाव प्रकाश ने धान्य का मीन्स धनिया नहीं किया है, उन्होंने इसका मीन्स किया है अन्न। तो भाव प्रकाश ने धान्य मीन्स अन्न बताया, धनिया नहीं किया है। नेक्स्ट श्लोक नंबर 45 पर देखते हैं। गुडुची कुटजो वासा कुष्मांडस्य शतावरी अश्वगंधा सहचरी शतपुष्पा प्रसारिणी, ठीक है, इस प्रकार से कुछ द्रव्य हैं। तो इसके बाद वाले जो श्लोक हैं वो प्रक्षिप्त हैं, तो इतना ध्यान रखना है कि 20 द्रव्य ऐसे हैं जिनको आर्द्र अवस्था में ग्रहण करना है। इस श्लोक का आपने याद नहीं करना है, बार बार देख लेना है बस ना, कभी यहाँ से क्वेश्चन नहीं पूछेंगे ऐसे कि कौन सा है, बस सरफेसली आप पढ़ेंगे कि ये 20 द्रव्य इस प्रकार से हैं जिनको हमेशा आर्द्र अवस्था में ग्रहण करना है, परंतु कभी भी दुगना नहीं लेना चाहिए, ठीक है। इन सभी द्रव्यों को, 20 द्रव्यों को आर्द्र अवस्था में ग्रहण करेंगे परंतु दुगना नहीं लेना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ कहा भी है कि इन 20 द्रव्यों को सदैव गीले में सरस या फ्रेश अवस्था में लेना है, परंतु कभी भी दुगना नहीं लेंगे। नेक्स्ट है श्लोक नंबर 49 पर कि काले अनुक्ते, अगर किसी औषधि का जो ग्रहण काल है, ठीक है, किस अवस्था मतलब कौन से काल में उसको ग्रहण करना चाहिए, औषध सेवन का जो काल है अगर वहाँ पर निर्देशित नहीं है तो आपने उसका प्रभात स्वीकार करना चाहिए। शायद अंगे अनुक्ते, अगर औषधि का ये कोई द्रव्य है उसका कौन सा पार्ट आपने यूज में लेना है वो अगर वहाँ पर अनुक्त है तो हमेशा जटा काम में लेनी चाहिए। जटा का मतलब मूल होता है, ठीक है। तो बहुत सी बार क्या होता है ना, एग्जाम में मूल वर्ड लिखा नहीं होता, क्योंकि मूल इसका हिंदी में किया तो आपने ओरिजिनल जो वर्ड है तो ओरिजिनल वर्ड है जटा, तो जटा ही आपने याद रखना है, जटा का मीन्स मूल होता है, बस वो आपने देखना है। भागे अनुक्ते तो साम्यम, ठीक है, अगर वहाँ पर औषधि का प्रमाण नहीं लिखा, जैसे बहुत सारी औषधियाँ लिखी हैं परंतु उनके प्रमाण का उल्लेख नहीं है, इसका मतलब सभी को आपने समान प्रमाण में ग्रहण करना चाहिए। पात्र अनुक्ते, अगर वहाँ पर उसके पात्र का उल्लेख नहीं है तो मिट्टी का पात्र अपने काम में लेना चाहिए। द्रव्य अनुक्ते जलम ग्राह्यम, ठीक है, अगर द्रव वहाँ पर आपने देना है कि यहाँ पर किसी लिक्विड का हम काम में ले रहे हैं परंतु वो अनुक्त है, तो हमेशा जल को आपने वहाँ पर प्रयुक्त करना है। तेल अगर अनुक्त है तो तिल तेल का प्रयोग करना है। इसी प्रकार से दुग्ध, ठीक है, दुग्ध का निर्देश है परंतु किसका दुग्ध लेना है ऐसा निर्देश नहीं है, तो सदैव गोदुग्ध है, सर्पी में गोसर्पी है, मूत्र में गौमूत्र है, तो गो संभवम, ठीक है, तो ये आपने देख लेना है। फिर नेक्स्ट है श्लोक नंबर 51। ये श्लोक प्रक्षिप्त है, फिर भी आपने देखना है कि जंगमानाम वयस्था वयस्थानाम रक्त रोम नखादिकम क्षीर मूत्र पुरुषाणी जीर्ण आहारे च संहारेत, ठीक है, कि जो आपने जो जंगम द्रव्य हैं, ठीक है, प्राणी द्रव्य हैं, उनका अगर आपने ग्रहण करना चाहिए, जो प्राणी है, ठीक है, वो कैसे होने चाहिए, वयस्थानाम, ठीक है, बूढ़े नहीं होने चाहिए, तब एक मध्यम अवस्था के वो प्राणी होने चाहिए। जैसे उनका अगर आप रक्त ग्रहण कर रहे हैं, रोम ग्रहण कर रहे हैं, नख आदि, ठीक है, द्रव्य ग्रहण कर रहे हैं, या क्षीर है, मूत्र है, पुरुष, इनका जब आप ग्रहण कर रहे हैं तो उस प्राणी का जो आहार उसने ग्रहण किया है वो जीर्ण हो जाना चाहिए, ठीक है। जैसे आप गोमूत्र का ग्रहण कर रहे हैं, ठीक है, तो तभी आपने ग्रहण करना है जब उस गाय ने जो आहार लिया है वो उसका जीर्ण हो चुका है, उसको अजीर्ण है तब उसका गोमूत्र या मूत्र या क्षीर है या पुरुष ग्रहण नहीं करना है, ठीक है, तभी ग्रहण करना है जब उसने आहार जो उसने ग्रहण किया है वो पूरी तरीके से डाइजेस्ट हो गया हो। नेक्स्ट है श्लोक नंबर 52। एकम अपि औषधम योगे यस्मिन यत् पुनः उच्यते मानतो द्विगुणम प्रोक्तम तद्द्रव्यम तत्वदर्शी भी, ठीक है, अगर एक ही औषध योग में एक द्रव्य दो बार उल्लेखित है, इसका मतलब उसको दुगना प्रमाण में ग्रहण करना चाहिए, ठीक है। तो ये भी एक अच्छा कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन है, इसको भी आपने देख लेना है। नेक्स्ट है 53 पर, ठीक है, यहाँ दो प्रकार के चंदन हम देखते हैं कि एक है रक्त चंदन, दूसरा है श्वेत चंदन। चूर्ण, स्नेह, आसव, लेह, ठीक है, यहाँ पर चंदन काम में लेना है, कौन सा, सफेद चंदन, ठीक है। परंतु कषाय और लेप का जब उल्लेख है तो वह हमेशा रक्त चंदन का प्रयोग करना चाहिए, तो इसको आपने जरूर देखना है। तो कषाय से आप कषाय रस मतलब जो कषाय रंग आपने देख लेना है कि कषाय का प्रयोग कर रहे हैं, लेप का प्रयोग कर रहे हैं, तो रक्त चंदन का प्रयोग करना है। इसके अतिरिक्त जितने भी हैं, ठीक है, चूर्ण है, स्नेह है, आसव है और लेप सॉरी लेह है, ठीक है, अवलेह का जो उल्लेख है, तो वहाँ पर हमेशा श्वेत चंदन का अपने प्रयोग करना चाहिए। तो ये भी अच्छा क्वेश्चन यहाँ से बनता है। नेक्स्ट है श्लोक नंबर 54, ठीक है, तो यहाँ पर जो औषध द्रव्य हैं उनके जो काल मर्यादा है, ठीक है, कितना होना चाहिए, तो यहाँ कहा है कि गुणहीनम भवेत वर्षाद ऊर्ध्वम तद्रूपम औषधम, ठीक है, एक वर्ष के बाद में यूजुअली जितनी भी मेडिसिन हैं वो गुणहीन हो जाती हैं। तो ऐसा हम जानते भी हैं कि एक वर्ष के बाद में जितने भी मेडिसिन हैं यूजुअली गुणहीन हैं। तो कह रहा है मास द्वयात तथा चूर्णम, ठीक है, तो मास द्वयात मतलब दो महीने के बाद में, मास द्वया तथा चूर्णम हीन वीर्यत्वम आपनुयात, तो दो महीने के बाद अगर चूर्ण रखा हुआ है तो वो गुणहीन हो जाएगा या वीर्यहीन हो जाएगा। हीनत्वम गुटिका ले हो लभते वत्सरात परम, तो एक वर्ष के बाद में गुटिका मतलब टैबलेट्स है, वटी है और अवलेह जो है वो हीन वीर्य हो जाते हैं एक वर्ष के बाद में, ठीक है। हीनाशु घृत तैला, ठीक है, तो हीनाशु घृत तैलाध्य चतुर्मास अधिका तथा चार मास अधिक मीन्स हो गया कि एक वर्ष पहले और चार मास अधिक मीन्स सोलह महीने के बाद में, याद रखना सोलह महीने के बाद में तैल और घृत जो है, जैसे ठीक है, जैसे कोई सा भी घृत है, जैसे त्रिफला घृत है, ठीक है, पंचगव्य घृत है, कल्याण घृत है, इन सभी का जो प्रयोग है वो अपने सोलह मास के अंतर्गत ही कर लेना चाहिए। सोलह मास के बाद में ये हीन वीर्य हो जाते हैं, ऐसे तेल भी, ठीक है। औषध्यो लघुपाका स्यु निर्वीर्य वत्सरात परम, एक जो है साल के बाद में जितने भी मेडिसिन हैं वो लघु विपाक, विपाक वाली हो जाएंगे, निर्वीर्य हो जाती हैं। पुराना शिव गुणयुक्ता आसवो धातु रसा, ठीक है, आसवरिष्ठ और धातु रस जो है उनके लिए कहा गया है, ठीक है, मतलब धातु है, धातु भस्म हो गई या रसौषधि जो हो गई, इनका प्रयोग पुराना अवस्था में करेंगे तो अधिक गुण मतलब गुण युक्त हो जाते हैं, ऐसा आचार्य शार्ङ्गधर कहते हैं। परंतु अभी कुछ कॉन्सेप्ट चेंज हुए हैं, देखते हैं। जो लाक्षा रस है उसकी काल मर्यादा है एक सप्ताह, ठीक है, एक सप्ताह तक ही आपने इसका प्रयोग करना चाहिए। जबकि आशा वरिष्ठ के लिए कहा गया है दस वर्ष। शार्ङ्गधर कहते हैं पुराने अधिक होते हैं, ठीक है, पुराने जो हैं वो अधिक गुणयुक्त हैं। इसी प्रकार से जो रसौ रसौषधि भी जो है वो दस वर्ष के लिए ही गुणवान कही गई है, इसके बाद में इसका प्रयोग नहीं करना चाहिए। जो आजकल जो है जो आशा वरिष्ठ है, रसौषधि है, उस पर दस वर्ष के लिए जो है एक्सपायरी डेट जो है वो मेंशन होती है, तो आपने इसको भी नोट करना है। नेक्स्ट है श्लोक नंबर 58 पर है कि जो औषधियों का जो अपने भंडार है या जो आपने उनको स्टोर करना है, जो स्टोर रूम है, प्रशस्त दिशा की ओर होना चाहिए। प्रशस्तायाम दिशा मतलब जनरली भंडार गृह को जो है प्रशस्त मतलब अच्छी दिशा के अंदर, तो अच्छी दिशा से हम मानते हैं पूर्व दिशा होनी चाहिए। ये क्वेश्चन कभी एग्जाम में पूछेगा तो नहीं, बस आपने देख लेना है। नेक्स्ट है श्लोक नंबर 61 पर, तो यहाँ कहा कि जो आग्नेय औषधियाँ हैं वो विंध्याचल पर्वत की श्रेष्ठ बताई गई हैं, ठीक है, और जो सौम्य औषधियाँ हैं वो हिमालय पर्वत की श्रेष्ठ बताई गई हैं, ठीक है। तो आग्नेय औषधियाँ विंध्याचल पर्वत की और सौम्य औषधियाँ हिमालय की। 63 पर है आदित्य समुखो मौनी नमस्कृत्यम शिवम हृदय, ठीक है, जब भी आपने मेडिसिन को ग्रहण करना है तो सूर्य की ओर, आदित्य मतलब सूर्य की ओर मुख करके खड़ा होना है। मौनी मीन्स जो है मौन, साइलेंट रहना है, कुछ बोलना नहीं है। नमस्कृत्य नमस्कार करना चाहिए, शिवम हृदय, ठीक है। तो इस प्रकार से जो औषधियाँ हैं वो कल्याणकारक हो जाती हैं, ठीक है। या ऐसा कहा कि हृदय में शिव जी को प्रणाम करके ग्रहण करना चाहिए, ठीक है।
नेक्स्ट श्लोक नंबर 64 पर है, त्रिविध देश का यहाँ पर उल्लेख है। तो ये जो श्लोक है ये प्रक्षिप्त है, तो इससे क्वेश्चंस नहीं पूछे जाएंगे, फिर भी अगर पूछ लेते हैं तो आप देखना है। जैसे अनुप्रदेश के लिए सेम है, कफ और वात दोष के रोग जो हैं यहाँ प्रधान होते हैं। अनुपदेश के अंदर कफ और वात दोष प्रधान रोग उत्पन्न होते हैं। जांगल के लिए पित्त, अस्रिक और वात, ठीक है, पित्त, अस्रिक और मारुत, ठीक है। तो यहाँ पर चरक देखते तो उन्होंने वात पित्त ही बोला, शार्ङ्गधर ने सिर्फ और सिर्फ रक्त यहाँ पर ऐड कर दिया है, तो ऑलमोस्ट सेम है, केवल जांगल में जो है शार्ङ्गधर ने वात पित्त के अंदर रक्त ऐड किया, तो वात पित्त रक्त इस प्रकार से ये जांगल प्रदेश के अंदर रोग जो है वात पित्त रक्त, वात पित्त रक्त दोष से उत्पन्न होते हैं, ठीक है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट तो नहीं है, बस सरफेसली आपने देख लेना है। नेक्स्ट 65 पर कि जो मेडिसिन उत्तर दिशा की ओर स्थित है वो श्रेष्ठ होती है, उत्तराश्रितम, ठीक है। नेक्स्ट है श्लोक नंबर 67, ये बड़ा इंपॉर्टेंट श्लोक है। शरदी अखिल कार्यार्थम ग्राह्यम सरसम औषधम। शरद ऋतु में जो उत्पन्न मेडिसिन हैं, ठीक है, वो सभी कार्यों के लिए, अखिल कार्यार्थम समस्त कार्यों के लिए आपने प्रयोग में लानी है। ग्राह्यम सरसम औषधम, रसीली मतलब फ्रेश हैं, ताज़ा अवस्था में है या आर्द्र अवस्था में है, उनका प्रयोग, प्रयोग करना चाहिए। विरेचन और वमन के लिए विरेक वमनार्थम वसंतांते समाहरित, वसंत के अंत में आपने उनका ग्रहण करना चाहिए। अगर आप विरेचन के लिए या वमन के लिए कोई मेडिसिन को कलेक्ट कर रहे हैं तो वसंत के अंत में, अदरवाइज शरद ऋतु में समस्त कार्यों के लिए मेडिसिन का ग्रहण करना चाहिए। इंपॉर्टेंट श्लोक है, आपने देखना है इसको। नेक्स्ट है श्लोक नंबर 68, ठीक है। तो यहाँ श्लोक नंबर 68 पर कहा है कि अति स्थूल जटा, अगर जो आप कोई मेडिसिन ग्रहण कर रहे हैं उसकी जो जटा है, इसकी जो मूल है वो बहुत अधिक स्थूल है, ठीक है, तो वो पीसने में नहीं आएगी, उससे आप मेडिसिन नहीं बना पाएंगे, तो सिर्फ और सिर्फ आपने उसकी बाह्य त्वचा का ग्रहण करना चाहिए। तासाम ग्राह्य त्वचो बुधई ग्रहणीया सूक्ष्म मूलानि, परंतु अगर सूक्ष्म मूल है सकलानि, संपूर्ण रूप से आप उसको ग्रहण कर सकते हैं। इसी प्रकार से निग्रोधादि, निग्रोध आदि जो द्रव्य हैं उनकी त्वचा आपने ग्रहण करनी चाहिए। बीजक आदि का सार ग्रहण करना चाहिए। बीजक मतलब विजय सार, नाम में भी आता है, तो डायबिटीज़ वगैरह पेशेंट्स पे चलाते हैं बीजक, ठीक है, विजय, विजय सार जिसको कहते हैं। तालिस आदि जो द्रव्य हैं उनका पत्र ग्रहण करना है, तो तालिस पत्र हम बोलते भी हैं। त्रिफला का नाम में आ रहा त्रिफला फल है, तो इसका फल, फल ग्रहण करना है। धातकी के पुष्प ग्रहण करने चाहिए, धातकी आदि जो भी द्रव्य हैं उनका पुष्प ग्रहण करने हैं। स्नुही आदि का क्षीर ग्रहण करना चाहिए। विदारी आदि का कंद ग्रहण करना है। गुंद्रा, सर्ज रस का, तो ये इंपॉर्टेंट है, तो सर्ज रस का गुंद्रा मतलब गोंद, गुंद्रा मीन्स गोंद, ठीक है, तो सर्ज रस का गोंद या गुंद्रा ग्रहण करना है। अक्षोट, अखरोट आदि का मज्जा ग्रहण करना चाहिए। अक्षो, अक्षोट मीन्स जो है अखरोट जिसको कहते हैं हम लोग, ठीक है, इसका मज्जा ग्रहण करना है। तो इस प्रकार से ये अध्याय यहाँ समाप्त होता है।